Hello friends, welcome back to my channel motherhood Dil Se। I am your health care friend and my name is Rachna dutta. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं डाउन सिंड्रोम के हाई रिस्क के बारे में। देखिए, बहुत सारी महिलाएं जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में टेस्ट करवाती हैं, उनका चाहे वो double marker test में हाई रिस्क आया हो, ट्रिपल मार्कर में आया हो, क्वाड्रपल टेस्ट में आया हो या NIPT में आया हो, ये जो सारे टेस्ट होते हैं ये एक स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं। ये भी मैं बताऊँगी कि स्क्रीनिंग टेस्ट क्या होते हैं। अगर इसमें हाई रिस्क आता है तो इसका मतलब क्या होता है, जितना रिस्क जो होता है ज़्यादा आता है इसका मतलब हमारे बेबी को डाउन सिंड्रोम है ही। और रिस्क कम आने का मतलब क्या होता है, और इंटरमीडिएट रिस्क आता है तो इसका मतलब क्या होता है। तो आज हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो ये जो टेस्ट होते हैं फर्स्ट ट्राइमेस्टर में कराए जाते हैं, आपका double marker test हो गया और एंटी स्कैन हो गया, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी टेस्ट होता है। 11 टू 13 वीक 6 डेज़ के अंदर अंदर ये टेस्ट हो जाते हैं। यानी कि आपका जो एंटी स्कैन होता है, एंटी स्कैन के साथ आपका double marker test करवाना ज़रूरी होता है और दोनों की जो वैल्यूज होती हैं उनको वैल्यूएट किया जाता है और उससे रिस्क कैलकुलेट किया जाता है। अब बात करेंगे इसके अंदर, अगर आपका जो एंटी स्कैन है इसमें सब सही आया है और आपका जो double marker test है उसके अंदर एक जो चीज़ है वो लिखी होती है, वो होता है आपका रेशो में कुछ रिस्क दिया होता है, चाहे वो एज रिस्क हो, चाहे वो टी ट्वेंटी वन हो यानी कि trisomy 21 हो, आ, तो उसके बारे में, जो कि एक मेन और कॉमन एक सिंड्रोम होता है जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन होता है बेबीज़ में, और इस टेस्ट को करवाना ज़रूरी हो जाता है। इसको इवैल्यूएट कराना, पता लगाना इसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि हमारे बच्चे को डाउन सिंड्रोम तो नहीं है। तो ये जो टेस्ट होते हैं ये ज़रूर करवाने होते हैं, वन बाय वन जो है टेस्ट करवाने होते हैं और रिस्क कैलकुलेट करना होता है। जितना ज़्यादा रिस्क आता है तो हम उसके बारे में सोचेंगे। देखिए, कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो अगर हमारा जो समझ लीजिए अगर डाउन सिंड्रोम का जो कट ऑफ है वो one is to two fifty का है, अगर हमारा जो रिस्क होता है वो बहुत ज़्यादा कम आ जाता है। जैसे हम किस क्वेश्चन के माध्यम से जानेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस मेरी वीडियोस पे आते रहते हैं कि मैम हमारा रिस्क ये है तो हमारी क्या आगे की रिपोर्ट पॉसिबल है कि वो नेगेटिव आए, क्या वो पॉजिटिव ही आएगी। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आते रहते हैं, वो पहले ही बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं। तो मुझे लगा उनको एक होप तो देनी बनती है इस वीडियो के माध्यम से, क्योंकि वो डिज़र्व करते हैं ये होप। क्योंकि क्या हम क्योंकि क्या होता है ना, जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो एक एक पेशेंट को लेकर और पूरा डिफाइन करने बैठ जाएं, तो वो पॉसिबल नहीं होता। और आ, जो पेशेंट होता है, जो वुड बी मदर होती हैं, वो काफ़ी ज़्यादा सोचती रहती है, क्वेश्चंस उनके माइंड में चलते रहते हैं और जो ये कुछ क्वेश्चंस हैं उनके जवाब वो मांगना चाहती हैं, जो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देना चाहते हैं। देखिए, एक जो क्वेश्चन है ये इसमें उन्होंने पूछा था कि जो उनका रिस्क है वो one is to forty two का है, तो ये उन्होंने किया था, पूछा था कि क्या ये जो रिस्क है बहुत ज़्यादा हाई है, क्या हमारी जो आगे की रिपोर्ट है यानी कि आपका double marker test का जो उसमें रिस्क आया था वो वन इस टू फोर्टी टू का आया था, तो उन्होंने पूछा था कि क्या जो NIPT आगे का हम टेस्ट कराते हैं उसमें नेगेटिव आने के चांसेस हैं, तो इस तरीके का एक क्वेश्चन आया था। और ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ, इसी तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं। जैसे कि आपका मेरा जो रिस्क है वो वन इस टू सिक्सटी का है, वन इस टू हंड्रेड का है, वन इस टू थ्री हंड्रेड का है, वन इस टू फोर हंड्रेड का है। तो इस तरीके से जो लोग हैं, जो महिलाएं हैं, जो वुमेन हैं, वो मुझसे क्वेश्चन करती रहती हैं और मैं उनका आंसर ज़रूर देती हूँ। तो मुझे लगा एक कॉमन वीडियो तो बनती है आपके लिए। देखिए मैं इसको एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। जो आपका ये डाउन सिंड्रोम हो गया, सॉरी जो आपका double marker test हो गया, ट्रिपल मार्कर टेस्ट हो गया, क्वाड स्क्रीन टेस्ट हो गया, ये जो सारे टेस्ट होते हैं ये स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं। इवन NIPT भी स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। स्क्रीनिंग टेस्ट क्या होता है, इससे बस हम पता लगाते हैं कि बच्चे को रिस्क है या नहीं है। इससे कुछ पक्का नहीं होता कि बच्चे को डेफिनेटली अगर हमारा हाई रिस्क आ गया, यानी कि समझ लीजिए आपका जो रिस्क है इसमें वन इस टू फोर्टी टू का आया है या वन इस टू सिक्सटी का आया है या वन इस टू थर्टीन का आया है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपके बच्चे को डाउन सिंड्रोम है ही। इसका मतलब है रिस्क ज़्यादा आया है, आपको इवैल्यूएशन कराने की आगे ज़रूरत है। अगर इंटरमीडिएट रिस्क आता है, इंटरमीडिएट का रिस्क का मतलब क्या होता है, अगर समझ लीजिए डाउन सिंड्रोम का जो कट ऑफ होता है वन इस टू टू फिफ्टी होता है, जैसे जैसे ऊपर जाता रहता है बच, मतलब जैसे जैसे ज़्यादा अमाउंट का, जैसे वन इस टू टेन थाउजेंड का आ गया, तो ये जो बेबीज़ इसमें फॉल करते हैं ये सेफ होते हैं, इनको घबराने की ज़रूरत नहीं होती, यानी कि आपका जो रिपोर्ट आती है वो नेगेटिव में आती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, नेगेटिव तो आती है रिपोर्ट, लेकिन जो वो जो रेशो फॉल करता है वो बहुत ज़्यादा पास फॉल करता है, यानी कि समझ लीजिए टू इस टू टू फिफ्टी का कट ऑफ है तो टू इस टू थ्री हंड्रेड आ गया, थ्री फिफ्टी आ गया, फोर फोर फिफ्टी आ गया, तो इस तरीके से फॉल करते हैं, मतलब इसके आसपास करते हैं, तो हम इन, इसे इंटरमीडिएट रिस्क बोलते हैं। तो ये भी जो होता है एक आ, आ, मतलब रिस्क की बात होती है, हाई रिस्क ही होता है, क्योंकि क्या होता है ना, मेडिकल जो लाइन है इसके अंदर वन परसेंट भी अगर रिस्क है तो उसको हंड्रेड परसेंट रिस्क की तरह ही इसको समझा जाता है, और बेबी के केस में तो खासकर। तो इसलिए जो डॉक्टर होते हैं, कभी-कभी आपने सुना होगा बहुत में, या हमारे मेरे कमेंट्स में भी आपने पढ़ा होगा, अगर आप इस पर स्टडी कर रहे हैं, इसको जानना चाहते हैं, तो उनका क्या होता है, अगर उनकी जो रिपोर्ट्स हैं अगर double marker test की या ट्रिपल मार्कर की या क्वाड रपल की अगर ये रिस्क इनके मतलब इंटरमीडिएट भी आए हैं या थोड़े सही भी आए हैं तो भी उनकी जो डॉक्टर हैं उनको NIPT टेस्ट करवाने के लिए बोलती हैं। NIPT इसलिए क्योंकि ये स्क्रीनिंग टेस्ट होता है, लेकिन हाँ इसके अंदर जो आ, पता लगाना मतलब लगाया जाता है इसमें कुछ ज़्यादा मतलब आप पता लगा सकते हैं टी ट्वेंटी वन के बारे में, trisomy 21 के बारे में, अगर बच्चे को इस तरीके का रिस्क रहता है डाउन सिंड्रोम का। NIPT ही क्यों? क्योंकि बाकी जो सारे रिस्क होते हैं इसमें 40 से 50 परसेंट तक का उसमें पता लगता है, लेकिन जो NIPT होता है उसमें आप 98 परसेंट तक पता लगा सकते हैं। बाकी टू जो परसेंट होता है वो एक एक्सेप्शनल होता है, मतलब अभी इससे इस जो टेस्ट से नहीं भी पता लग सकता। तो ये कुछ जो होते हैं एक्सेप्शनल केस होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो केसेस होते हैं उसमें पता लग, लग जाता है कि बेबी हमारा कितना हेल्दी है, बेबी को डाउन सिंड्रोम है या नहीं। तो ये पता लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से आ, हमारा जो टेस्ट होता है उसको रिस्क को देखा जाता है। तो अगर आपका जो रिस्क है वो आपका बिल्कुल नेगेटिव आया है और आपका जो कट ऑफ है, कट ऑफ से काफ़ी ऊपर है आपकी जो वैल्यूज़, तो आपका बेबी एकदम हेल्दी है, स्वस्थ है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका इवैल्यूएशन में जो आपका जो रिज़ल्ट आता है इसके अंदर आपका जो कट ऑफ है उससे आ मतलब उसके अराउंड कुछ फिगर हो, कुछ नंबर हो, तो आपको जो टेस्ट है यानी कि NIPT आप करा लीजिए एक बारी, काफ़ी सेफ़ रहता है ये बच्चे के लिए भी और मदर के लिए भी, क्योंकि एक ब्लड टेस्ट होता है, काफ़ी इजीली ये कराया जा सकता है और इससे बेबी को कोई ख़तरा नहीं होता। आ, लेकिन अगर आपके जो एंटी स्कैन है उसके अंदर कुछ ज़्यादा रिस्क आता है, यानी कि एंटी की वैल्यूज़ कुछ गड़बड़ आई है या या नेज़ल बोन फॉर्म नहीं है, तो इस केस में आपको एमनियोसेंटेसिस की तरफ ही जाना चाहिए। तो ये कुछ आंसर है, ये मैं आपको देना चाहती थी। तो प्लीज़ घबराएं ना, आप अपना टेस्ट करवाइए। और एक और आ, मैं इसमें आंसर देना चाहूँगी इस वीडियो में। देखिए कभी कभार क्या होता है, जब आपका जो इसके अंदर रिस्क आ जाता है तो आप अगर आपकी आगे की रिपोर्ट सही भी आ रही होती है तो भी आप बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हैं। तो आप डरे ना, आप इस पर विश्वास करें NIPT टेस्ट पर। देखिए विश्वास पर पूरी दुनिया कायम है, तो आप उस टू परसेंट को ना पकड़कर पूरे प्रेगनेंसी अपनी ख़राब करें। प्लीज़ इसको एंजॉय करें, ये टाइम फिर नहीं आता। इसको पूरा मोमेंट को जिए अपने हस्बैंड के साथ, अपने पूरे परिवार के साथ, और अपनी प्रेगनेंसी एंजॉय करें। क्योंकि आप उनको देखिए जो बहुत सारी महिलाएं हैं जो माँ नहीं बन सकती, उनका पेन समझिए। तो प्लीज़ हर एक मोमेंट को कैप्चर कीजिए, इंजॉय कीजिए। जो खाने का मन है वो खाइए, जहाँ जाने का मन है प्लीज़ सेफली जाइए अपने हस्बैंड के साथ, फैमिली के साथ। तो प्लीज़ ये कीजिए। और बाकी रिस्क की बात है, अगर कुछ इंटरमीडिएट रिस्क आया है या बहुत ज़्यादा हाई रिस्क आया है तो आप NIPT ज़रूर करवाएं। अगर आपके doctor ने आपको एमनियोसेंटेसिस टेस्ट करवाया करवाने के लिए बोला है, जो कि एक डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है, डायग्नोस्टिक यानी कि इससे हंड्रेड परसेंट आप पता लगा सकते हैं बेबी आपका हेल्दी है या नहीं। इससे down Syndrome के अलावा बहुत ज़्यादा जो बहुत तरह के जो सिंड्रोम्स होते हैं, जैसे ट्राइसोमी, पटायू सिंड्रोम, इस तरीके का सिंड्रोम और और भी जो एबनॉर्मलिटीज़ होती हैं, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज़, उनके बारे में भी आप पता लगा सकते हैं कि बेबी को कोई क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज़ या किसी तरह का और सिंड्रोम नहीं तो नहीं या और कोई प्रॉब्लम तो नहीं। तो हंड्रेड परसेंट बच्चे के बारे में डिटेल एकदम स्टडी होती है, तो इससे आप इस बारे में पता लगा सकते हैं। और ये जो टेस्ट होता है एमनियोसेंटेसिस हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होता है, तो अगर आप चाहें तो ये टेस्ट भी करा सकते हैं। इसका जो रिज़ल्ट है ये आपका 10 से 15 या 20 दिन के अंदर अंदर आ जाता है। 20 दिन मैंने ज़्यादा बोल दिया, 10 से 15 दिन के अंदर आ जाता है। कॉस्ट की बात करें तो आपका 10 से 28,000 तक का जो कॉस्ट है स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। आ, तो आ, ये अलग-अलग हो सकता है आपके स्टेट में। और बाकी एक वीडियोस मैंने इस पर भी बनाई है कि आप कैसे कॉस्ट को डिडक्ट कर सकते हैं, कम में ये टेस्ट करवा सकते हैं, तो ये वीडियो ज़रूर देखें। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगी। तो इस तरीके से ये टेस्ट होता है और फोर्टीन डे फोर्टीन वीक्स के बाद आप इसको इस टेस्ट को कभी भी करवा सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल काफ़ी रही होगी और प्लीज़ हेल्प कहीं ना कहीं इसने वीडियो ने आपकी हेल्प की हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके बेबी से रिलेटेड, आपसे रिलेटेड वीडियोस बनाती रहती हूँ। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye, नमस्कार।